परिचय बच्चु बताओ कि कक्षा में कितने चात्र हैं? 35 है सर बहुत अच्छे और इन में से कितने चात्रों की लंबाई 3 फिट से ज्यादा है? ऐसे 5 चात्र हैं सर और इन में से कितनी लड़किया है? ओ, बहुत सी लड़किया हैं सर क्या तुम जानते हो कि मैं ये प्रश्न क्यूं पूछ रहा हूँ? नहीं सर मैं आपकी कक्षा के आकणे ले रहा हूँ आकणे? वो क्या होते हैं सर? अच्छा चलो, आज हम अपने इस अध्याई में आकणों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्निक करने में सक्षम हो जाएंगे आकणों को परिभाशित करना सांकिकी को परिभाशित करना दंड आलेक, आयत चित्र और बारम बारता बहुबुज बनाना माध्य, माध्यक और बहुलक को परिभाशित करना माध्य, माध्यक और बहुलक की गड़ना करना परिभाशा हम जानते हैं कि संख्यात्मक या अन्यतत्थे या चित्र जिन्हें आकड़े यानी डाटा कहते हैं एक खास उद्देश से एकत्रित किये जाते हैं डाटा लेटिन शब्द डेटम का बहुचन है स्टेटिस्टिक्स शब्द लेटिन शब्द स्टेटस से बना है जिसका अर्थ एक राजनेतिक राज्ये होता है सांकिकी का काम आकड़ों का संग्रह करना है संगठित करना, विशलेशित करना और निर्वचन करना आकड़ों का संग्रह आखड़े दो प्रकार के होते हैं, एक प्रात्मिक आखड़े और दूसरे गौण आखड़े. प्रात्मिक आंकडे जब अन्वेशक ने अपनी दिमाग में एक नश्चित उद्देश रखकर सुचनाओं को एकत्रित किया हो तो इस प्रकार एकत्रित किये गए आंकडों को प्रात्मिक आंकडे कहा जाता है गौन आकड़े जब किसी स्रोज से जिसमें सूचनाएं पहले से ही एकत्रित हैं आकड़े प्राप्त किये गए हो तो उन आकड़ों को गौन आकड़े कहा जाता है इस प्रकार के आंकड़े का प्रयोग जिसे किसी और ने इन्हें अन्य संदर्भ में एकत्रित किया है यह सुनिश्चित करने के बाद ही कि ये सुरोत विश्वसनिय है काफी सावधानी के साथ करना चाहिए आंकड़ों का प्रस्तुती करण आंकड़ों का संग्रह करने के बाद अन्वेशक को इन आंकड़ों को ऐसे रूप में प्रस्तुत करने की विधियों को ग्यात करना होता है जो अर्थपूं हो और सरल्ता से समझी जा सकती हो आईएए अब कुछ उधारणों को देखें जो आकड़ों को प्रस्तुत करने की विभिन विधियों को दर्शाते हैं संख्याओं को देखो ये संख्याएं विज्ञान विशे में दस छात्रों ढौरा प्राप्त किये गए अंक हैं आकणों के इस रूप को यथा प्राप्त आकडे कहते हैं चात्रों द्वारा प्राप्त निवनतम अंक 25 है और चात्रों द्वारा प्राप्त अधिक्तम अंक 95 है यदि हम इन संख्याओं को आरोही या अवरोही क्रम में लिखते हैं तो हमारे लिए अधिकतम अंक और निवनतम अंक ग्याद करने में आसानी होगी। आकणों को आरोही क्रम या अवरोही क्रम में लिखने पर काफी समय लग सकता है। विशेश रूप से तब जबकी प्रयोग में प्रेक्षणों की संख्या अधिक हो। जैसा की अगले उधारन में आप देख सकते हैं। अता यह आरोही क्रम है। अब हम स्पच्ट रूप से देख सकते हैं कि निवनतम अंक पचीस है और अधिकतम अंक पिच्चानवे है। आक्णों के अधिक्तम और नियुनतम मानू के बीच के अंतर को आक्णों का परिसर कहा जाता है। अताह इस उधारण में परिसर 95 गटा 25 बराबर 70 है। बारम बरता इन संख्या को देखिए। ये बीच चात्रों द्वारा विज्ञान विशे में प्राप्त अंक है। इसमें अधिक्तम अंक 10 है। हम देख सकते हैं कि दो चात्रों ने 10 अंक प्राप्त किये हैं। अताह दस की बारम बरता दो है। एक निश्चितंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की संख्या को इस अंक की बारम बरता कहा जाता है। हम इस आंकडे को ज्यादा आसानी से समझने के लिए एक सारणी में लिखते हैं, ये अंखें और ये बारंबर्ताएं हैं, इस सारणी को अवर्गी कृत बारंबर्ता बंटन सारणी या केवल बारंबर्ता बंटन सारणी कहा जाता है. वर्गी कृत बारम बरता बंटन सारणी कई बार हमें आकणों की बड़ी संख्या प्राप्त होती है तो ऐसी बड़ी संख्या वाले आकणों को प्रस्तुत करने के लिए हम इन्हें वर्गों में पांट देते हैं जैसे 6-3, 4-7 से लेकर 16-19 तक क्योंकी हमारे आकड़े 1-18 तक हैं इन वर्गों को वर्ग या वर्ग अंतराल कहते हैं और माप को वर्ग माप या वर्ग चौडाई कहा जाता है यहां माप चार है इन सभी वर्गों में सबसे छोटी संख्या को निम्न वर्ग सीमा और सबसे बड़ी संख्या को उपरी वर्ग सीमा कहते हैं जैसे शूने से तीन में शूने निम्न वर्ग सीमा है और तीन उपरी वर्ग सीमा है इस प्रकार की सारणियों को वर्गी करित बारंबर्ता बंटन सारणी कहते हैं आकणों का आलेखिये निरूपन जब आकणों को सीखने वालों के सामने चित्रात्मक या आलेखिये रूप में निरूपित किया जाता है तो यहां निरूपन को ज्यादा दर्शनिये और समझने योग्ये बनाता है आकणों को आलेखिये रूप में निरूपित करने के कही प्रकार हैं दंड आलेख एक समान चौड़ाई और परिवर्ती चौड़ाईयों वाले आयत चित्र और बारम बरता बहुभोज आये इनके बारे में एक एक करके जाने दंड आलेक हम जानते हैं कि दंड आलेक आगणों का एक चित्रिये निरूपन होता है जिसमें प्राया एक अक्ष मान लिजिए एक्स अक्ष पर एक चर को प्रकट करने वाले एक समान चौड़ाई के दंड खीचे जाते हैं जिनके बीच में बराबर बराबर तूरियां छोड़ी चाती हैं चर के मान दूसरे अक्ष मान लिजिए वाई अक्ष पर दिखाय चाते हैं और दंडों की उचाईयां चरके मानों पर निर्भर करती हैं। आईए अब हम निम्लिकित उधारन लेकर इनका पुनर विलूगन करें कि एक दंड आलेक किस प्रकार बनाया जाता है। या नीना द्वारा पिछले हफ़ते खाई गई चॉकलेटों की संखिया बताता है। क्या आप बता सकते हैं कि किस दिन उसने सबसे अधिक चॉकलेट खाई थी। हम देख सकते हैं कि ब्रस्पतिवार को उसने सबसे अधिक चॉकलेट खाई। दंड आलेक का निरूपण अब हम सीखेंगे कि दंड आलेक का निरूपण किस परकार करते हैं इस सारणी को देखिए यह 20,000 मासिकाई वाले परिवार के विभिन वस्तों पर खर्च को दर्चाती है आएए एक दंड आलेक खींचिए दंड आलेक बनाने के लिए हम वस्तों को 36 अक्ष पर और खर्च को उर्धवातर अक्ष पर दर्चाते हैं दोनों अक्षों पर वस्तों और खर्च को चिन्हित कीजिए यहां एक का अर्थ है एक हजार और दो का अर्थ दो हजार है अब अपने पहली वस्तु को निरूपित करने के लिए जो की ग्रॉसरी है हमें चार इकाई का एक दंड बनाना है इसी प्रकार दूसरी वस्तुओं को एक इकाई के अंतराल के बाद दो क्रमा गद दंडो त्वारा निरूपित करते हैं आयच चित्र दंड आलेक की तरही आयच चित्र भी आलेक पत्र पर बनाए गए स्तंभों से बनता है आम तोर पर दो आसन स्तंभों के बीच कोई रिक्तिस्थान नहीं होता यह संतद अंतरालों के लिए प्रयुक्त होता है इस बारम बर्ता सारणी और इस वर्ग अंतराल को देखिए यह अंतराल संतत है यह बारम बर्ता सारणी 36 चात्रों के द्रवेमान को निरूपित करते है आले खीचने के लिए भार को क्षेतिज अक्षपर और छात्रों की संक्या को उर्थवादर अक्षपर निरूपित करते हैं चूंकि अधिक्तम बारंबर्ता पंद्रा है इसलिए हमें अधिक्तम बारंबर्ता को निरूपित करने के लिए पैमाना चुनना होगा साथ ही क्योंकि पहला वर्ग अंतराल शूने के बजाए 30.5 से प्रारंब होता है हम इसे अक्ष पर एक व्यवधान के द्वारा अंकित करेंगे आईए अब वर्ग अंतराल 30.5 से 35.5 के लिए 9 सेंटिमेटर लंबाई का एक आयत बनाए इसी प्रकार हम दूसरा आयत बनाते हैं इसे आयत चुत्र कहते हैं बारम बरता बहुभुज किसी बारम बरता बहुभुज बनाने हे तू आयत चुत्र के संगत आयतों की उपरी भुजाओं के मध्य बिंदूओं को रेखा खंडों से जोड़ देते हैं आयत चुत्र बनाए बिना ही बारम बरता बहुभुजओं को सौतंत्र रूप से भी बनाया जा सकता है इसके लिए हमें आकडों में प्रयुक्त वर्ग अंतरालों के मध्ध बिंदूओं की आविशक्ता होती है वर्ग अंतरालों के इन मध्ध बिंदूओं को वर्ग चिन्ध कहा जाता है वर्ग अंद्राल के वर्ग चिन्न प्राप्त करने के लिए हमें सभी उपरी सीमाओं और निम्न सीमाओं का योग करके उसे दो से विभाजित कर देते हैं बारम बरता बहुभुज समान प्रकृती के दो अलग-अलग आंकणों की तुलना करने में बहुत उप्योगी होता है जैसे एक यही विद्याले के दो फुटबॉल टीमों के प्रदर्शन की तुलना केंद्रिय प्रावृत्ति के माप केंद्रिय प्रावृत्ति का आशय आकणों के माध्य या किसी खास मान से होता है और इसका मापन माध्य, माध्यक और बहुलक से किया जाता है आईए एक एक कर इनके बारे में जाने माध्य अनेक प्रेक्षणों का माध्य या ओसत सभी प्रेक्षणों के मानों के योग को प्रेक्षणों की कुल संख्या से भाग देने पर प्राप्त होता है इसे इस जिन जिसे एकस बार पढ़ा जाता है इससे प्रकट किया जाता है माध्यक माध्यक दिये हुए प्रेक्षणों में वह मान होता है जो इसे ठीक ठीक दो भागों में विभक्त कर देता है जब प्रेक्षणों की संख्या N विशम होती है, तब माध्यक N जमा एक बटे दोवें प्रेक्षण का मान होता है उधारण के लिए यदि N बराबर 13 है, तो 13 जमा एक बटे दोवां माध्यक होगा, जोकी साथवां प्रेक्षण है और प्रेक्षणों की संख्या N सम होती है, तब माध्यक N बटे दोवां और N बटे दो जमा एक बटे दोवां प्रेक्षणों का माध्य होता है उधारण के लिए यदि N बराबर 16 हो, तो 16 बटे दोवां और 16 बटे दो जमा एकवें प्रेक्षणों के मानों का माध्य ही माध्यक होगा आखरी माप बहुलक है बहुलक प्रेक्षण का वहमान होता है, जो बार बार घटित होता रहता है अर्थात अधिक्तम बारंबरता वाले प्रेक्षण को बहुलक कहा जाता है उदारण आईए अब एक उदारण को हल करते है माउन्ट रैवल प्रतेक वर्ष एक फुटबाल प्रतियूगता आयोजित करता है इस वर्ष दस्वें खेल में घरेलू टीम की ओर से सबसे अधिक गोल करने वाले ने साथ पांच शूने, साथ आठ पांच पांच, चार चार और पांच गोल किए माध्धे स्कोर क्या है आईए हमें एक चर एकस आई का प्रेयोग करें जो की आई वे प्रेक्षण को प्रकट करता है इस इस्थिति में आई कमान एक से दस के बीच हो सकता है अता हमारा पहला प्रिक्षन X1 है और दूसरा प्रिक्षन X2 है और X10 तक सभी मान इसी प्रकार होंगे यहां X1 बराबर 7 पहले प्रिक्षन का मान है इसी प्रकार X2 बराबर 5, X3 बराबर 0, X4 बराबर 7, X5 बराबर 8, X6 बराबर 5, X7 बराबर 5, X8 बराबर 4, X9 बराबर 4, X10 बराबर 5 अतहा मात्य X2 बराबर सभी प्रिक्षन का योग बटे प्रिक्षन की कुल संख्या जो की X1 जमा X2 जमा X3 जमा X4 जमा X5 जमा X6 जमा X7 जमा X8 जमा X9 जमा X10 बराबर 10 के बराबर है जो 7 जमा 5 जमा 0 जमा 7 जमा 8 जमा 5 जमा 5 जमा 4 जमा 4 जमा 5 बटा 10 के बराबर है यह 50 बटा 10 के बराबर है जो की 5 के बराबर है अतहा मात्य स्कूर 5 है यदि प्रेक्षणों की संक्या ज्यादा जैसे X-30 होती तो मात्य की तुलना करने में काफी समय लगता ऐसे प्रश्णों को हल करने के लिए हम संकलन के लिए ग्रेक चिन सिग्मा का प्रेयोग करते हैं आता X-1 जमा X-2 जमा X-3 जमा इत्यादी जमा X-30 तक लिखने के बजाए हम इसे X-I का योग लिखते हैं जहां I कमान एक से 30 तक विचरण करता है यहाँ अवर्गी कृत बारंबर्दा के लिए है बीस चात्रों द्वारा प्राप्त अंकों दस में से उसका बहुलग ज्याद कीजिए हम जानते हैं कि बहुलग उस प्रिक्षान का मान है जिसकी बारंबर्दा अधिक्तम होती है हाईए इन चिन्नों को आरुही क्रम में विवस्थित करें हम देख सकते हैं कि 9 सबसे अधिकारा है अता हम कह सकते हैं कि 9 ही अंकों का बहुलग है क्या आप जानते हैं स्टेटिस्टिक्स शब्द लेटिन के स्टेटस या टैलियन शब्द स्टेटिस्टा से आया है इन शब्दों का अर्थ राजनेतिक राज्जे या सरकार होता है शेक्सपीर ने अपने नाटक हमलेट संसोला सुदो में स्टेटिस्टिक्स शब्द का प्रियोग किया है पुराने समय में सांकिकी का प्रियोग शासकों द्वारा किया जाता था लेकिन सांकिकी का प्रयोग शासकूं और राजाओं तक ही सिमित था, जो इसका प्रयोग अपने सैनिक्षमता, संपत्ती, करों और दूसरे सरगारी मदों के आकलन के लिए अपने राजी की भूमे, क्रिशी, वानिचे, जन संख्या की गढ़ना के लिए किया करते थे। सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संख्येप में दोहराएं। एक निश्चित उद्देश से एक अत्रित किये गए तथ्यों और अंकों को आकला कहते हैं। सांख्य की अध्यन का वो ख्षेत्र है, जिसमें आकणों के प्रती, प्रस्तुती करण, विशलेशन तथा निर्वचन पर विचार किया जाता है। अवर्गी गृत आकणों की केंद्रिय प्रवरित्ती की तीन माप हैं। माध्धे प्रिक्षणों के सभी मानों के योग को प्रिक्षणों की कुल संख्या से भाग देने पर माध्य प्राप्त हो जाता है। इसमें X प्रकट किया जाता है। माध्यक माध्यक सबसे मध्य वाले प्रिक्षण का मान होता है। जब प्रेक्षणों की संख्या N विशम होती है, तब माध्यक N जमा एक बटे दोवें प्रेक्षण का मान होता है। बहुलक सबसे अधिक बारंबरता वाला प्रेक्षण बहुलक होता है। कर दो दो कि संगीक बारंबरता वाला प्रेक्षण बटे है। हैं योलकでは मत बटेओंगा है।